ओम नमाह सिवाय हर हर महादे नमस्कार घ्रेलू प्यार में आपका स्वागत है आसा करता हूँ आप लोग भी बहुत अच्छे हूँ साथियों आज हम इस वीडियो में एक ऐसा बसिकरन दे रहा हूँ घमंडी से घमंडी कठोर से कठोर दिल वाले भी प्यार में दीवाना बन जाते हैं यहाँ एक ऐसा उपाय है तो मित्रो इस उपाय को इस्तिरी भी कर सकते हैं और पूरूस भी कर सकते हैं तो इस्तिरी इस परियोग को उस समय कर सकती है यह समय संबंध तूपने का प्रश्न खड़ा हो तुका हो तूस समय इस तिरी इस परियोग को कर सकते हैं और पूरूस अपने प्रेमी प्रेमका के लिए भी है और इसके अलावा आओं अन्य किसी के लिए भी परियोग किया जा सकते हैं यह ऐसा प्रियोग है कि पत्थर दील को भी मोम कर दो तो मित्रों आप इस उपाय को आप ध्यान से समधें इसमें दीनवार की कोई जरूरत नहीं आप जब भी मर्जी कभी नहीं कर सकते हैं दीनवार का कोई पायबंद नहीं है लेकिन इस उपाय को उस समय किया जाता है गीस समय वह ब्यक्ति इस्तिरी हो या पूरूस हो अपने बेड पर सोया हुआ हो तभी यह परियोग कारगर होता है तो साथियों चार बजे लोग बहुत कम अपने बिश्तर से उठते हैं आज कल तो लोग साथ बजे के बाद ही उठते हैं तो इस बात का पायबंद है इसमों कि आप देखें कि यह परियोग जब आप करें तो वह ब्यक्ति सोया हुआ हो उस समय उठकर करना है तो चार बजे सुबह से लेकर आप पांच बजे तक कर सकते हैं शिरिफ यह आपको देखना है कि जब आप परियोग करें तो वह ब्यक्ति सोया हुआ हो तब ही यह उपायकारगर साबित होगा तो साथियों इसके लिए आपको एक गिलास लेना होगा और इसमें पानी भर कर रखें चाहें गिलास आपका इस्टील का हो कांच का हो पलास्टिक का नहीं होना चाहिए इसमें पानी को भर लें और भर कर अपने दाहिने हाथ में इसको पकड़ें और पकड़ने के बाद एक पोटा सा मंत्र मैं दे रहा हूँ वह मंत्र स्क्रीन पर आप देख लीजिए और जैसा लिखावट है वैसा ही इसका उचारण करिएगा एक लाइन जब एक बार जब पढ़ देंगे तो एक मंत्र होगा इस तरह आपको इस मंत्र को तीन बार पढ़ देना है और पढ़के इस पानी पर फूक को मार देना है और फूक मार कर इस पानी को आपको पी जाना है तो मित्रों यह उपाय कब करना है मैं पहले कई बार बता चुका हूँ चार बजे से पांच बजे के बीच में जब वह व्यक्ति सोया हो चाहें वह हिस्तरी हो या पूरुश हो यह ध्यान रहे तो मित्रों इस तरह से अगर आप लगतार साथ दिन कर देते हैं फिर देखें इस बशिकरण का कमाव घमंडी से घमंडी कठोर से कठोर दिल आपके काबू में आपके मुठी में आपके प्रेम में दिवाना बना देगा यह मंत्र तो साथियों आप हमारे बात को समझ गए होंगें तो साथियों आप करके लाब उठा सकते हैं और यह विडियों उन बैक्तियों के लिए है जो कर करके निरास हो चुके हों ठक गए हों इनका तंद्र मंत्र तोटका से विश्वाश तूट गया हों उन बैक्तियों के लिए यह कारगर साबीत होगा यह फास्ट बसी करना है तेज बसी करना है तो विडियों के कमेंट बक्स में जैसिरराम जरूर लिखें तो विडियों देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस विडियों में इतना ही और हमें दिजिए इजाजात